जय माता दी मित्रों, मेरा नाम पंडित प्रकाश जोशी, स्वागत है मेरे YouTube Facebook channel Astro aaj में। मित्रों, आज हम चर्चा कर रहे हैं कर्क राशि के मार्च के मंथली राशिफल के बारे में, यानी कर्क राशि कैसी होगी, धन की, स्वास्थ्य की, परिवार की स्थिति, उनके दाम्पत्य जीवन की स्थिति, क्या ग्रह गोचर रंग लाएगा, इसके बारे में चर्चा करेंगे। और फरवरी के महीने में एक अद्भुत घटना हुई, सूर्य और शनि की खतरनाक खतरनाक युति बनी। यानी कि खतरनाक इसलिए कह रहा हूं कि ये युति अच्छी नहीं होती। और कर्क राशि वालों ने बाय टेलीफोनिक बहुत सारी प्रॉब्लमें मुझसे शेयर की है, वो मैं आपके सामने बताना चाहता हूं। जैसा कि आप जानते हैं, seven two one zero one two four two eight nine मेरा व्हाट्सअप नंबर है, जिस पे आप अपनी डिटेल भेजते हैं और मैं टेलीफोनिक आपसे बात करता हूं। तो कर्क राशि वालों ने ये जो युति बन रही है इसमें बहुत सारी समस्याएं बताई। पहली समस्या क्या बताई, माता पिता का अचानक स्वास्थ्य खराब हुआ या माता पिता पे कोई कष्ट हुआ, अस्पताल डॉक्टर के चक्कर लगाने पड़े। दूसरा, कर्क राशि की धनहानि हुई, धन से संबंधित बनते बनते काम रुक गए या धन से संबंधित डील कैंसिल हो गई। तीसरी समस्या जो ज़्यादातर कर्क राशि वालों ने बताई कि पार्टनर से जबरदस्त मनमुटाव रहा, यानी कि लव पार्टनर या आपके मैरिड पार्टनर से अनबन फरवरी के महीने में ज़्यादा रही। चलिए अब मार्च के महीने में बात कर लेते हैं। सबसे पहले स्वास्थ्य के बारे में बात करते हैं और ये कुंडली देख लीजिएगा। कुंडली के अनुसार देखा जाए तो कुंडली में जो स्वास्थ्य के स्वामी है चंद्रमा, वो व्यय भाव में बैठे हैं, यानी एक तारीख से लेकर पंद्रह तारीख तक सब कुछ नॉर्मल है, स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। सोलह तारीख से लेकर इकतीस मार्च तक देखा जाए तो थोड़ा नींद की, माइग्रेन की, सर दर्द की समस्या आपको हो सकती है। साथ ही साथ जिनकी उम्र छत्तीस साल से ऊपर है उनको ये ज़्यादा समस्या रह सकती है। धन की स्थिति की बात करें तो धन के स्वामी सूर्य, बुध और शनि अष्टम भाव में बैठे हैं, यानी एक तारीख से लेकर पंद्रह मार्च तक थोड़ा दिक्कत है कर्क राशि को। धन के लिए वाद विवाद हो सकता है, बैंक से संबंधित कामों में परेशानी हो सकती है, ईएमआई गड़बड़ हो सकती है, आपका कोई चेक बाउंस हो सकता है, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन में बहुत सावधानी रखनी है पंद्रह मार्च तक। सोलह मार्च में जैसे ही सूर्य मीन राशि में परिवर्तन करेंगे ये युति टूट जाएगी। सोलह मार्च से इकतीस मार्च में देखा जाए धन का फ्लो अच्छा हो जाएगा, एक्स्ट्रा इनकम के भी आपके योग बनेंगे और जो धन दे नहीं रहा ना बार बार फोन करके, वो भी सोलह तारीख के बाद आपको धन दे जाएगा। पारिवारिक स्थिति के बारे में बात करें तो परिवार के स्वामी शुक्र हैं। शुक्र कहीं ना कहीं देखा जाए इस समय तो मालव्य योग बना रहे हैं, तो एक तारीख से लेकर इकतीस एक तारीख से लेकर और तेरह तारीख तक परिवार के साथ में पार्टी फंक्शन या यात्रा के योग बनते हैं, यानी किसी समारोह में जाने का योग बनता है। पारिवारिक स्थिति तेरह फरवरी तक, तेरह मार्च तक बहुत अच्छी है। फिर देखा जाए तो चौदह से लेकर इकतीस मार्च तक शुक्र और राहु की युति बनेगी, यानी कि शुक्रदेव मेष राशि में चले जाएंगे और शुक्र और राहु का लज्जित दोष बनेगा, जिस कारण से परिवार में अशांति रहेगी, किसी सदस्य का शुभ काम कैंसिल भी हो सकता है, यानी 14 से 31 तक की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। संतान के बारे में अगर हम बात करें तो 1 तारीख से लेकर और 31 मार्च यानी पूरे मार्च देखा जाए तो संतान को, खासकर छोटी संतान को ईएनटी की प्रॉब्लम रहेगी, लेकिन विद्या के लिए, करियर के लिए छोटी संतान का समय अच्छा है। बड़ी संतान का देखा जाए तो वाहन का चालान या मोबाइल टूट सकता है, मोबाइल पे खर्चा आ सकता है, कंप्यूटर पे खर्चा आ सकता है, लेकिन करियर और विद्या के लिए समय अच्छा है, यानी मिश्रित फलदायक रहेगा। विद्यार्थियों के लिए देखा जाए तो 1 तारीख से लेकर 31 मार्च तक मिश्रित फलदायक रहेगा। विद्या करियर में बेस्ट रिजल्ट मार्च के महीने में मिलेगा, लेकिन मित्रों से मतभेद रहेगा, वाहन पे चालान या खर्चा आ सकता है। नौकरी भाव के बारे में बात करें, जो कर्क राशि वाले नौकरी करते हैं तो 1 तारीख से लेकर 31 मार्च तक देखा जाए तो हंस योग नौकरी में बन रहा है, ये बहुत जबरदस्त योग आपका बन रहा है। देखा जाए ये नवम भाव में गुरु और शुक्र का मालव्य और हंस योग बन रहा है, यानी पद प्रमोशन के आपके योग बनते हैं। कोई ऑफिस में कोई बात आपको बॉस से या मैनेजमेंट से रखनी है तो मार्च के महीने में रखें। धन वृद्धि के भी अच्छे योग बन रहे हैं, मनपसंद काम भी आपको मिल सकता है मार्च के महीने में, मनपसंद प्रोजेक्ट भी मिल सकता है मार्च के महीने में। मित्रों के साथ में तीर्थ यात्रा और पार्टी दोनों जगह जाने के योग बनते हैं, यानी किसी मंदिर में भी ऑफिस मित्रों के साथ जाएंगे, किसी पार्टी में भी शरीक होंगे। तो नौकरी वालों के लिए मार्च का महीना बहुत लाभकारी रहने वाला है। अब बात करते हैं कर्क राशि के दाम्पत्य जीवन के बारे में। तो यहाँ पर सूर्य, बुध और शनि का जो ये युति बन रही है, ये थोड़ा 15 मार्च तक, यानी 1 मार्च से 15 मार्च तक परेशानी रहेगी। यानी पहले हम प्रेमी प्रेमिकाओं के बारे में बात करें तो 1 से 15 मार्च तक पार्टनर का को कोई सरकारी पेनल्टी या चालान का भुगतान करना पड़ेगा, बॉस पिता से अनबन रहेगी, तो पार्टनर के लिए भी 15 मार्च तक बढ़िया नहीं है। पति पत्नी की बात करें तो पार्टनर के को हेल्थ इशू रहेंगे 15 तारीख तक, यानी पार्टनर को कमर पैर में दर्द की परेशानी या एकदम से फिसलने से कोई हल्की फुल्की चोट लगना, ऐसी स्थिति 15 तारीख तक बनेगी। 16 से 31 मार्च सूर्य जब राशि परिवर्तन करेंगे, ये युति टूट जाएगी, तब स्थिति बढ़िया रहेगी। अब बात करते हैं व्यापारियों की। तो व्यापारियों के लिए देखा जाए तो 1 से लेकर और 15 मार्च तक बिजली मशीन पे खर्चा आपका रहेगा, इनकम का फ्लो अच्छा रहेगा, यानी पूरा महीने ज़बरदस्त सेल रहेगी, ज़बरदस्त इनकम रहेगा, लेकिन 15 तारीख तक खासकर बिजली और मशीन पे खर्चा रहेगा। तो कुल मिला के देखा जाए खर्चे में भी वृद्धि हो रही है तो इनकम में भी व्यापारियों की वृद्धि हो रही है। तो कुल मिला के ये जो महीना है अच्छा ही रहेगा व्यापारियों के लिए। तो मित्रों ये जो हमने बात की है ये जनरल प्रेडिक्शन के बारे में बात की है, ग्रह गोचर के अनुसार बात की है। यदि आपको अपनी कुंडली के बारे में जानना है तो seven two one zero one two four two eight nine ये जो मेरा नंबर आ रहा है इस पर व्हाट्सएप करके टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट मेरे द्वारा ले लें और मेरे द्वारा अपनी कुंडली आप दिखा सकते हैं। तो मित्रों इस कार्यक्रम में बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त।